वेदर आप एक क्रिएटर हो या फिर कोई ऐसे यूजर हो जिसको अपने iphone के कैमरा पे फुल कंट्रोल चाहिए, तो आपके लिए एक नया कैमरा ऐप लॉन्च किया एप्पल ने जो बहुत ही यूजफुल है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली फ्री है। तो इस ऐप से आप वाइट बैलेंस एडजस्ट कर सकते हो, मैनुअल फोकस कर सकते हो, ऑडियो को मेजर कर सकते हो, आईएसओ सेट कर सकते हो, शटर स्पीड भी सेट कर सकते हो, यहाँ तक कि रिजोल्यूशन चेंज कर सकते हो, वीडियो फॉर्मेट्स भी चेंज कर सकते हो। तो कौन सा ऐप है जो एप्पल ने लॉन्च किया है? ये है Final Cut Camera, जैसे कि मैंने बताया कंप्लीटली फ्री है। आइए डिटेल में बताता हूँ कौन से डिवाइसेस पे सपोर्ट करेगा एंड क्या इसके नए फीचर्स हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित। टेक्नोलॉजी की दुनिया में हर दिन आपको नया सीखना चाहते हो तो ये चैनल स्पेसिफिकली आपके लिए। तो सबसे पहले अगर सपोर्टेड डिवाइसेस की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो वर्क्स ऑन एनी iphone जिसमें iOS 17.4 के बाद का कोई भी वर्जन हो। तो अगर आपके iphone में iOS 17.4 के बाद का कोई भी वर्जन है इंक्लूडिंग iOS 18, तो ये ऐप उन सब फोन्स में चलेगा। तो आइए अब बात कर लेते हैं कि ये वाला ऐप आपको यूज कैसे करना है। तो जैसे ओपन करोगे सबसे पहले ऑफकोर्स यहाँ पे आपको कंटिन्यू करना पड़ेगा एंड आपको कुछ परमिशन यहाँ पे अलाउ कर देनी पड़ेगी। उसके बाद कुछ ऐसा लेआउट आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे इस वाले आइकन में बाद में आऊंगा क्योंकि ये वाला आइकन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैं एंड में कवर करूंगा। अगर आपके पास आईपैड है, मल्टीपल आईफोन्स है, तो तब ये फीचर आपको काम आएगा। लेकिन आइए सबसे पहले बेसिक फीचर्स की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे जैसे आप टैप करोगे सबसे पहले आप HEVC को चेंज करके प्रो रेस भी कर सकते हो। अब ये वाला जो फोन है वो iPhone 15 है, इसलिए आपको प्रो रेस का ऑप्शन नहीं दिख रहा है। लेकिन अगर आपके पास कोई भी प्रो मॉडल है जैसे कि 14 प्रो मैक्स, उसमें आपको दो ऑप्शन दिख जाएंगे। नेक्स्ट आपको यहाँ पे HDR का ऑप्शन मिल रहा है, आप HDR या फिर HDR यहाँ पे सेट कर सकते हो। यहाँ पे टैप करने के बाद आप 4K resolution, 1080p या फिर 720p, इन तीनों में से कोई भी एक रेजोल्यूशन सेट कर सकते हो आपके iphone के कैमरा के लिए। 30 FPS में जैसे टैप करोगे यहाँ पे आप सेट कर सकते हो कितने FPS पे आपको रिकॉर्डिंग करनी है। इसके सिवाय आपको यहाँ पे टाइम दिख रहा है, अब ये टाइम चेंज होगा। अब जैसे मैंने HEVC यहाँ पे सिलेक्ट किया है तो आपको 4 आवर्स एंड 36 मिनट्स दिख रहा है। ऑफकोर्स अगर आप प्रो रेस यहाँ पे सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे जो टाइम है वो कम हो जाएगा क्योंकि प्रो रेस ज़्यादा स्टोरेज यूज करता है। अब जैसे आप कुछ भी बोलोगे यहाँ पे आपके ऑडियो कंट्रोल्स भी आप देख पाओगे। एंड अब चलते हैं हम सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आपको कौन से ऑप्शन मिल जा रहे हैं, तो सबसे पहले प्रेफरेंसेस में आते हैं, यहाँ पे कोडैक में आते हैं एंड यहाँ पे आप HEVC select कर सकते हो। फॉर्मेट जो मैंने आपको पहले बताया वो सेम चीज आप यहाँ पे भी कर सकते हो, फ्रेम रेट भी यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। Next colour and dynamic range आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। स्टेबलाइजेशन यहाँ पे एक्टिवेट कर सकते हो। अगर मिरर फ्रंट कैमरा को ऑन करना है तो वो भी आप यहाँ पे आके कर सकते हो। फिलहाल मैं इसको ऑफ करूंगा एंड चलेंगे हम टूल्स में। टूल्स में आप ग्रिड ओवरले यहाँ पे सेट कर सकते हो। एस्पेक्ट रेशियो आपको स्क्वायर चाहिए या फिर आपको फोर इस टू थ्री चाहिए या फिर आपको आप इसको ऑफ भी कर सकते हो।
नेक्स्ट आता है ओवर एक्सपोजर इंडिकेटर। अब इसको ऑन करने से होगा क्या, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो एरिया है जहाँ पे मेरा प्लांट पड़ा हुआ है उसमें कोई भी ओवर एक्सपोजर नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आपको कोई भी रेड कलर नहीं दिख रहा है। अगर आपको स्क्रीन पे रेड कलर ज़्यादा दिख रहा है उसका मतलब ये है कि ओवर एक्सपोज्ड है आपका जो सब्जेक्ट है। लेकिन यहाँ पे मेरी जो लाइटिंग है परफेक्ट है, इसलिए आपको कोई भी ओवर एक्सपोजर यहाँ पे नहीं दिख रहा है। आपको छोटी मोटी एरियाज जैसे ये जो एरिया है वहाँ पे आपको थोड़ा सा रेड दिख रहा है, जिसका मतलब है कि इन एरियाज में थोड़ा सा ओवर एक्सपोजर है, लेकिन ओवरऑल ये सही है। वापस आते हैं सेटिंग्स में, यहाँ पे नीचे आप फोकस पीकिंग भी कर सकते हो। तो यहाँ पे जैसे वापस आप आओगे, अब जैसे मैं यहाँ पे रिकॉर्डिंग शुरू करता हूँ, आप देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा ग्रीन हो चुका है। अब ग्रीन का मतलब ये है कि इस एरिया में आपका फोकस है, तो जहाँ जहाँ आपको ग्रीन दिख रहा है उस जगह पे इसका फोकस है इस पर्टिकुलर कैमरा का। तो इस तरीके से फोकस पीकिंग आपका एनेबल कर सकते हो। नेक्स्ट चलते हैं ऑडियो में, एंड यहाँ पे आप देख सकते हो इनपुट डिवाइस जो है वो दिस डिवाइस दैट इज इस iphone का जो Mic है उससे ये ऑडियो पिकअप कर रहा है। लेकिन ऑफकोर्स अगर आपने कोई Mic ऐड कर दिया होगा यहाँ पे तो आपको एडिशनल ऑप्शन यहाँ पे दिख जाएंगे। अब इसके सिवा यहाँ पे आपको लेंस चेंज करने का भी ऑप्शन मिल जा रहा है। ये 13 mm का लेंस एंड ये 26 mm का लेंस। तो लेंस अगर आपको चेंज करना है तो कर सकते हो। अगर आपके पास डुअल लेंस वाला फोन है, that is जैसे कि ये iPhone 15, इसमें दो लेंस है, तो आपको दो ऑप्शन मिल रहे हैं 13 mm, 26 mm। लेकिन अगर हम प्रो मॉडल्स की बात करें जिनमें आपको तीन लेंस देखने को मिलती है, वहां पे आपको एक और ऑप्शन दिख जाएगा। अब अगर मेरे को ये मैग्नीफाइंग यूज करना है तो वो भी कर सकता हूँ। इसको मैं ड्रैग कर सकता हूँ एंड आप देख सकते हो इसने जूम इन कर लिया। सिमिलरली मैं लेफ्ट साइड इसको ड्रैग करके जूम आउट भी कर सकता हूँ। अब एक स्टेप यहाँ पे वापस आते हैं एंड अब बात कर लेते हैं इस पर्टिकुलर एरो के बारे में। तो जैसे यहाँ पे एरो पे क्लिक करोगे, फर्स्ट वाला जो आइकन आपको दिख रहा है इससे आप वाइट बैलेंस आपका एडजस्ट कर सकते हो। एंड अगर आपको यहाँ पे चेंज करना है तो आप डायरेक्टली टैप करके ऑटोमेटिक, फिक्स्ड या फिर डे लाइट भी सेट कर सकते हो। नेक्स्ट आपको जो ऑप्शन यहाँ पे दिख जाएगा दैट इज एक्सपोजर. तो यहाँ पे आके आप एक्सपोजर भी इसका सेट कर सकते हो। अब यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे मैं एक्सपोजर इसका बढ़ाता जाऊंगा वैसे वैसे जो रेड एरिया है वो बढ़ते जा रहा है, जिसका मतलब ये कि मेरे को बता रहा है कि कौन सी जगहों पे एक्सपोजर ज़्यादा है। तो आप देख सकते हो मेजोरिटी रेड हो चुका है, जिसका मतलब ये है कि पूरे एरिया में एक्सपोजर ज़्यादा है। एंड यहाँ पे ऑटो पे क्लिक करके ऑफकोर्स मैं इसका सेट भी कर सकता हूँ शटर एंड आईएसओ। तो शटर पे जैसे टैप करेंगे ये शटर स्पीड में इसकी चेंज कर सकता हूँ डिपेंडिंग ऑन माय रिक्वायरमेंट. तो मैं ऑल द वे नीचे लेके जा सकता हूँ वन बाई थर्टी तक एंड मैक्सिमम ये जा रहा है वन बाई एट थाउजेंड तक। लेकिन सबसे पहले आईएसओ की बात कर लेते हैं। आईएसओ मैक्सिमम मैं 4000 तक लेके जा सकता हूँ एंड ऑल द वे नीचे मैं आईएसओ 64 तक ले जा सकता हूँ। तो कहने का मतलब ये सब जो मैनुअल सेटिंग्स मेरे को करनी है वो सब मैं कर सकता हूँ। अगर मेरे को नहीं करना है तो मैं ऑटो पे भी रख सकता हूँ इसको। तो ये तो हो गया एक्सपोजर।
अगेन एक स्टेप वापस आते हैं, एक और आइकन यहाँ पे दिख रहा है, that is focus. तो अब यहाँ पे मैं फोकस भी अपना चेंज कर सकता हूँ। तो डिपेंडिंग ऑन your requirement आपको मैनुअल फोकस चाहिए, ऑटो फोकस चाहिए, वो चीज़ आप यहाँ पे आके सेट कर सकते हो। नेक्स्ट आपको यहाँ पे ओरिएंटेशन लॉक करने का ऑप्शन मिल जा रहा है, तो आप लेफ्ट ओरिएंटेशन या फिर अगर आपको राइट ओरिएंटेशन करना है, पोर्ट्रेट करना है, तो ये सब सिलेक्शन आप यहाँ पे आके कर सकते हो। फिलहाल मैं इसको अनलॉक कर दूंगा। अब देखते हैं हमारे हमने जो वीडियो निकाला उस पर टैप कर लेते हैं। अब यहाँ पे आपको सबसे पहला जो ऑप्शन मिल रहा है, इस ऑप्शन से होगा ये कि जो वीडियो आपने निकाला है वो आप ट्रांसफर कर सकते हो to Final Cut Pro from iPad. तो यहाँ पे जैसे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएंगे कौन से नोन डिवाइसेस है जिनके साथ आप ये मीडिया शेयर कर सकते हो डायरेक्टली। तो वायरलेसली आप ये चीज़ कर सकते हो। ब्लूटूथ एंड वाईफाई को यूज़ करेगा ये, आपको कोई भी वायर्ड कनेक्शन करने की ज़रूरत नहीं है। वायरलेसली जो भी आपकी मीडिया होगी, जो भी आपने वीडियोस रिकॉर्ड किए होंगे, वो आप डायरेक्टली ट्रांसफर कर सकते हो आपके आईपैड पे, जहाँ पे फाइनल कट प्रो के अंदर आप जाके इसको एडिट भी कर सकते हो। उसके सिवा यहाँ पे आपको शेयर का ऑप्शन दिख जा रहा है। अब ये जो वीडियो आपने लिया है वो आपके फोटो लाइब्रेरी में अभी सेव नहीं हुआ है, इसलिए आपको सेव वीडियो पे टैप करके फोटो लाइब्रेरी में ऐड कर सकते हो इस तरीके से। ऑफकोर्स यहाँ पे प्ले कर सकते हो, म्यूट कर सकते हो और यहाँ पे आके डिलीट भी कर सकते हो। एंड यहाँ पे टैप करके आप फ्रंट कैमरा इसकी यूज कर सकते हो। अब अगर आपके पास एक iPhone 15 Pro या iPhone 15 Pro Max है तो आप डायरेक्टली ये रिकॉर्डिंग को एसएसडी में सेव कर सकते हो। अब चलते इस वाले ऑप्शन पे। अब ये वाला ऑप्शन करेगा क्या? क्लियरली यहाँ पे लिखा हुआ है connect to live multicam. So कहने का मतलब अगर आपके पास एक आईपैड है, मल्टीपल आईफोन्स है, तो हर एक iphone एक दूसरे एंगल पे आप रख सकते हो एंड हर एंगल से साइमल्टेनियसली साथ में आप सारे रिकॉर्डिंग कर सकते हो। तो से फॉर एग्जांपल आपके पास चार आईफोन्स है, चारों iphone में ये ऐप आपने डाल दिया, उसके बाद आपके आईपैड से आप कंट्रोल कर सकते हो उन चारों ही कैमरास को। तो अगर आप एक क्रिएटर हो तो आपको पता ही होगा आपको अलग-अलग एंगल से वीडियोस निकालने पड़ते हैं एंड ये चीज़ आप एक साथ कर सकते हो, चारों कैमरास एक साथ रिकॉर्ड होगी एंड आईपैड से आप उनको कंट्रोल कर पाओगे। एंड ऑफकोर्स आईपैड में जाके फाइनल कट प्रो यूज करके आप उन वीडियोस को एडिट भी कर पाओगे।
तो ये ऐप के आने के बाद क्या आप पुराना वाला ऐप यूज़ करोगे या फिर ये प्रो ऐप यूज़ करोगे? कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करिए। चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक ज़रूर करिए। देखते रहिए ologyntech in hindi, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।